प्रेंस अभी हम बात करेंगे वीवो वीफोटी पोकर बारी में जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं इसके कीमाइट करीब पचास रुपय होने बाली है लुक वाइच देख सकते हैं पौन कैसा दिखने वाला है इसको फ्लिप बार्ट आप दोनों से ले सकते हैं इसके फीचे की बात कर लेते हैं यह दो बारेंट में आता है एक 8GB और दूसरा 12GB के साथ 8GB के साथ 256GB होगा और 12GB के साथ 512GB का होगा इसके फीचे की बात कर लेते हैं डिवल सिम 3G, 4G, 5G होगा डिंसिटी 9200 प्लस होगा अक्टर को जो की रन करेगा 3.35GB टच प्रसेसर पर 8GB का रहा है होगा 256GB इंटर्नल होगा 5500 इमेच की बैटरी होगी जो सपोर्ट करेगी 80W फार्ट साइजिंग को रहा है जो की 50-50MP के त्रेंट का भी कैमेरा जो है वह भी 50MP का है मेमोरी कार्ट सपोर्ट नहीं करेगा और फोल रन करेगा Android 14 पे प्रेंट जैसे जैसा की बताया एक ये Android 14 पे रन करेगा और इसकी थिक्स होने वाली है 7.58mm और इसका बज़न होने वाला है 192 ग्राम का इन डिस्प्लेय फिंगरपेंट सेंसर होगा और डिस्प्लेय की बात करें तो 6.7 इंच का डिस्प्लेय होगा जो की एमरेटी स्क्रीन होगी जो आएगा आप 4500 निट्स ब्राइटनेस के साथ और 128 अच का रिप्रेस्ट रहेगा पंच ओल डिस्प्लेय रहेगा कैमरा रहेगा OIS जिससे आप 4K का विडियो रिकार्ड कर सकते हैं प्रेंट का भी रहेगा 50 मेडा पिक्सल का जो की OIS होगा इसमें 8GB का रायम रहेगा और 8GB का वर्च्वल रायम रहेगा आप तको प्रसासर रहेगा 3G, 4G, 5G की कनेक्टिविटी रहेगी 3.5 का आपको इसमें Bluetooth मिल जाएगा Wi-Fi मिल जाएगा USB-C मिल जाएगी 55 मेड़ की बैटरी मिल जाएगी और 80Watt प्रेस चार्ज के साथ और Reverse चार्जिंग भी इसमें मिलेगी इसमें आपको FM रेडियो और 3.5 mm का जैक देखनों को नहीं मिलेगा और डिटेल से इसके इस्प्रेक्सिक वाले हम देखते हैं 10 स्माटर नमबर है B40 Pro 2 SIM card होगा, Nano SIM होगी आप इसकी star value भी देख सकते हैं यह लांच हो चुका है सब 20 सकस्त को आप बॉक्स के अंदर देख सकते हैं यह सब चीज़ें आपको मिलने वाली है इसमें दो कलर आपको देखने को मिल जाएंगे ब्लू और ग्रे इसकी इन टो वाड़ी देख से हो आपको 93.3% मिल जाएगा कब डिस्पेय मिल जाएगा और RGB का Virtual RAM मिल जाएगा इस्टोज टाइप की बात कहें तो स्टेटाइज UFS 3.1 मिलेगा जोकि वेरी फास्ट होने वाला है 5G की बहुत सारे बैंड आपको देखने को मिल जाएंगे Wi-Fi का वर्जिन 7 मिल जाएगा Bluetooth का 5.3 वर्जिन मिलेगा इसके लाब आप अधर पीचर भी देख सकते हैं इसमें Water Resistance मिल जाएगा Dust Resistance मिल जाएगा क्योंकि इसमें IP68 की रेटिंग है इसमें 50 MP का मेन सेंसर होगा और टेलिस्कोप जो भावी 50 MP का होगा वायड एंगल जो का है आप बहुत सारे सेंसर दिये गए इसमें यह तो इसमें सारे पीचर आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे कि पचास एक सिस्क तक आपको जूम देखने को मिल जाएगा कि फोर्ट के का वीडियो रिकार्डिंग कर सकेंगे आप फेंड या बैक केनर दोनों से कि कस्टम यूई फंटाच ओएस फोर्टीन को मिलेगा आपको हर दरकार आपको मियोजी का वीडियो सुपोर्ट मिल जाएगा और आप देख सकेंगे इसमें जिवास चार्जिंग मिलेगी और असी वाट फ्राइस चार्जिंग मिलेगा और पच्पन सव मेश की बैटरी मिलेगी जो कि नौन रिमोबल होगी आपके लिए बहुत अच्छा अगरा फोन लेना चाहती है तो इसके उपर जा सकते हैं अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट करिएगा